हेलो नमस्कार साथियों, मैं आपके लिए BA 1st year के Sociology के कुछ important question लेके आया हूँ। तो क्वेश्चन है हमारा, सामाजिक जीवन में धर्म का क्या महत्व है? अथवा में क्वेश्चन दिया हुआ है, समाज में धर्म के प्रकारों का उल्लेख कीजिए। इसके बाद कह रहा है कि धर्म शब्द की व्याख्या कीजिए, धर्म के मौलिक तत्व या विशेषताएं क्या हैं। तो आंसर है इसका कि धर्म एक सार्वभौमिक सामाजिक घटना है। विश्व के सभी आदिम और सभ्य समाजों में धर्म का प्रचलन है। धर्म का संबंध अलौकिक या दिव्य शक्ति से है, अर्थात धर्म का संबंध मनुष्य से श्रेष्ठ शक्तियों से है। व्यक्ति का व्यक्ति यह अनुभव करता है कि अलौकिक शक्तियां उसकी शक्ति से न केवल श्रेष्ठ हैं वरन उसे लाभ या हानि भी पहुंचा सकती हैं। अतः व्यक्ति इन शक्तियों के प्रकोप से बचने के लिए और उनको शुभ फल को प्राप्त करने के लिए उनके आगे नतमस्तक होता है, उनकी पूजा प्रार्थना करता है। धर्म व्यक्ति के मन में स्वर्ग, नर्क, पाप, पुण्य आदि भावना का विकास करके उनके व्यवहारों को नियंत्रित करता है। धर्म सामाजिक नियंत्रण का एक अनौपचारिक साधन है जो व्यक्ति में नैतिक गुणों का विकास करके उसके व्यवहारों को नियंत्रित करता है। इसका कह रहा है धर्म का अर्थ एवं परिभाषाएं। धर्म शब्द की उत्पत्ति संस्कृत भाषा की ध्र धातु से मानी जाती है, जिसका अर्थ है धारण करना। सभी जीवों के प्रति मन में दया धारण करने को ही धर्म कहा गया है। किसको धर्म कहा गया है? कि सभी जीवों के प्रति मन में दया धारण करना। सामान्य अर्थ में धर्म शब्द का प्रयोग अलौकिक शक्ति में विश्वास के लिए किया जाता है। इसमें किया, किया जाता है अलौकिक शक्ति में विश्वास के लिए। धर्म अंग्रेजी भाषा के रिलीजन शब्द का हिंदी रूपांतर है। रिलीजन शब्द की उत्पत्ति लैटिन भाषा के रिलीजियर रिलीजियर शब्द से मानी जाती है, जिसका अर्थ बांधने से है। इस अर्थ में धर्म से तात्पर्य मनुष्य को अलौकिक शक्ति से संबंध रखना करना है। अलौकिक शक्ति से संबंधित विश्वासों, मान्यताओं, क्रियाओं, आराधना, पूजा की विधियों आदि के सम्मिलित रूप को धर्म कहते हैं। एडवर्ड टायल, टायलर के अनुसार धर्म आध्यात्मिक शक्ति में विश्वास है। जेम्स फ्रेजर के अनुसार धर्म से मैं मनुष्य से श्रेष्ठ उन शक्तियों की संतुष्टि या आराधना समझता हूँ जिनके संबंध में यह विश्वास किया जाता है कि वे प्रकृति और मानव जीवन को निर्देशित व नियंत्रित करती है। मैलिनोवस्की के अनुसार धर्म क्रिया की एक विधि है और साथ ही विश्वासों की एक व्यवस्था भी है। धर्म समाजशास्त्रीय घटना के साथ साथ एक व्यक्तिगत अनुभव भी है। धर्म की विशेषता अथवा मौलिक तत्व, अलौकिक या आध्यात्मिक शक्ति में विश्वास। ठीक है, धर्म का संबंध अलौकिक या आध्यात्मिक शक्ति में विश्वास से है। धर्म में व्यक्ति मनुष्य से श्रेष्ठ दिव्य या अलौकिक शक्तियों की सत्ता में विश्वास करता है। वह मानता है कि ये वे शक्तियां हैं जो सृष्टि को बनाने वाली तथा चलाने वाली हैं। सेकंड आपका है आस्था या विश्वास। धर्म का तर्क से कोई संबंध नहीं है, इसका संबंध केवल आस्था से है। धर्म का संबंध किससे है? आस्था से है, क्योंकि अलौकिक शक्ति को तर्क के आधार पर प्रमाण प्रमाणित नहीं किया जा सकता है। थर्ड है आपका भावनात्मक। अलौकिक शक्ति का संबंध केवल भावनाओं से है। व्यक्ति अपनी इन भावनाओं को पूजा प्रार्थना आदि के द्वारा अभिव्यक्त करता है। फोर्थ हमारा पवित्रता की धारणा। दुर्खीम का विचार है कि सामाजिक वस्तुओं को दो वर्गों में विभक्त किया जा सकता है, पवित्र और साधारण। उनके अनुसार धर्म का संबंध केवल पवित्र वस्तुओं से है। जो कुछ पवित्र है वह धर्म से संबंधित है और जो कुछ पवित्र नहीं है उसे धर्म से सर्वथा अलग रखा जाता है। ठीक है, फाइव पॉइंट है हमारा पूजा पाठ। धर्म की एक अत्यंत महत्वपूर्ण विशेषता पूजा पाठ है। वास्तव में धर्म का दूसरा नाम पूजा पाठ ही है। धर्म के अनुयायी अलौकिक शक्ति को प्रसन्न करने के लिए अथवा उससे शुभ फल प्राप्त करने के लिए उसकी पूजा प्रार्थना आदि करते हैं। सिक्स पॉइंट है हमारा धार्मिक कृत्य। धर्म का आधार केवल अलौकिक शक्ति ही नहीं है, वरन इस अलौकिक शक्ति से संबंधित अनेक धार्मिक कृत्यों अथवा अनुष्ठानों का प्रचलन सभी धर्मों में होता है। सेवन पॉइंट हमारा प्रतीक। प्रतीक प्रत्येक धर्म के अनिवार्य अंग अथवा आधार है। इनके माध्यम से व्यक्ति बाह्य अथवा स्थूल रूप में अपनी भावनाओं को प्रकट करता है। एट्थ पॉइंट हमारा धर्म ग्रंथ। धर्म ग्रंथ किसी भी धर्म का धर्म प्रमुख एवं महत्वपूर्ण तत्व है। वास्तव में धर्म ग्रंथ वह आधार है जो किसी धर्म को चलाने में सहायक होता है। नौवां पॉइंट है निषेध। धर्म का एक और महत्वपूर्ण तत्व उससे संबंधित निषेध है। धर्म की पवित्रता को बनाए रखने के लिए प्रत्येक धर्म में कुछ निषेधों का प्रचलन होता है। इन निषेधों का पालन करना अनिवार्य होता है।
दसवां पॉइंट हमारा संस्तरण। संस्तरण का अभिप्राय ऊंच नीच की भावनाओं का पाया जाना है। ठीक है, धार्मिक आधार पर सभी लोगों की स्थिति समान नहीं होती है। इसमें उच्चता अथवा श्रेष्ठता की भावना पाई जाती है। किसकी भावना पाई जाती है? उच्चता और श्रेष्ठता की। उदाहरण के लिए हिंदू समाज में ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य तथा शूद्र के आधार पर उच्चता और निम्नता की भावना पाई जाती है। इसके बाद में हम देखते हैं सामा धर्म के सामाजिक प्रकार अथवा धर्म का सामाजिक महत्व। तो इसमें फर्स्ट हेडिंग है हमारा मानव व्यवहार पर नियंत्रण। धर्म अलौकिक शक्ति के प्रति विश्वास है। यह शक्ति प्रत्येक स्थान पर विद्यमान रहती है। अच्छे कार्य करने में से यह प्रसन्न होती है और बुरे कार्य करने पर क्रुद्ध होती है। ये विश्वास किया जाता है कि प्रसन्न होने पर यह शक्ति व्यक्ति को लाभ सुख प्रदान करती है और रुष्ट होने पर नुकसान या कष्ट देती है। इस विश्वास के कारण व्यक्ति धर्मानुकूल सद्व्यवहार करता है तथा अनुचित कार्य करने से डरता है। इससे व्यक्ति का व्यवहार नियंत्रित होता है। सेकंड हमारा मानव में सद्गुणों का विकास। धर्म के कारण ही मानव में अनेक सद्गुणों का विकास होता है। दया, सहानुभूति, सहयोग, सच्चाई, ईमानदारी अर्थात सद्गुणों को ग्रहण करने के निर्देश धर्म से ही मिलते हैं। इन सद्गुणों के विकास के कारण एक ओर व्यक्ति सद्व्यवहार करता है, दूसरी ओर अनेक सामाजिक कल्याण संबंधी कार्य करता है। थर्ड पॉइंट हमारा संतुलित व्यक्तित्व का विकास। अलौकिक शक्ति के विकास विश्वास के कारण व्यक्ति जीवन की प्रत्येक सफलता या असफलता के लिए ईश्वर को जिम्मेदार मानता है। अतः जीवन में सफलता प्राप्त करने पर ईश्वर को इसका श्रेय देकर व्यक्ति स्वयं को अभिमान से बचा लेता है। जीवन में असफलता मिलने पर इसे ईश्वर की इच्छा समझकर व्यक्ति निराश नहीं होता। इस प्रकार दोनों ही परिस्थितियों में व्यक्ति के व्यक्तित्व का संतुलन बना रहता है। संतुलित व्यक्तित्व संतुलित व्यवहार को जन्म देता है, जो सामाजिक नियंत्रण के लिए अत्यंत आवश्यक है। फोर्थ पॉइंट हमारा भावान भावान भावनात्मक सुरक्षा। धर्म के कारण व्यक्ति स्वयं को अकेला अनुभव नहीं करता। जीवन की प्रत्येक परिस्थिति सुख दुख में वह अलौकिक शक्ति को अपने साथ समझता है। इसलिए व्यक्ति बड़ी से बड़ी कठिनाई में अपने को सुरक्षित अनुभव करता है और उत्साह के साथ जीवन की हर समस्या का सामना करता है। इससे उसका व्यक्तित्व विघटित नहीं होता है। संगठित व्यक्तित्व सामाजिक नियंत्रण में सहायक होता है। फाइव पॉइंट है हमारा सामाजिक एकता को प्रोत्साहन।
धर्म एक समूह या समाज के सदस्यों को एकता के सूत्र में बांधे रखने का भी कार्य करता है। किसी एक देवी या देवता को मानने वाले लोग एक दूसरे के प्रति अपनत्व या हम की भावना अनुभव करते हैं। इससे सामाजिक एकता दृढ़ होती है, जो सामाजिक नियंत्रण में सहायक होती है। सिक्स पॉइंट हमारा आर्थिक जीवन पर नियंत्रण। धर्म मनुष्य को ईमानदारी परिश्रम पूर्वक कमाई करने के लिए प्रेरित करता है। धर्म क्या करता है? धर्म जो है वो मनुष्य की को ईमानदारी और परिश्रम पूर्वक, ठीक है ना, कमाई करने के लिए प्रेरित करता है। महाभारत, बाइबल, कुरान आदि धर्म ग्रंथों में अर्थ को धर्म पूर्वक अर्जन करने के लिए कहा गया है। सेवन पॉइंट हमारे नैतिकता का नियमन। प्रत्येक धर्म का प्रमुख उद्देश्य समाज में नैतिकता के स्तर को बनाए रखना है। सभी धर्म नैतिक और अनैतिक, उचित और अनुचित, कल्याणकारी और अकल्याणकारी के अंतर को स्पष्ट करते हैं। धर्म व्यक्ति को निराशा से बचाता है और दुख तथा संकट में भी इसकी नैतिकता को बनाए रखता है। इस प्रकार सभी धर्म नैतिक नियमों के आधार पर व्यक्ति के व्यवहार को नियंत्रित करते हैं। ठीक है, तो ये था आपका लॉन्ग क्वेश्चन।